Please subscribe, press the bell icon.
Hello friends, Nisha creation में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम प्लास्टिक कैनवास का एक नया डिज़ाइन लेकर आए हैं, तो आइए सीख लेते हैं इस डिज़ाइन को। अगर डिज़ाइन अच्छा लगे तो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। आइए सीखते हैं इस डिज़ाइन को। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम कॉलम को काउंट करेंगे। One two three four five six seven. Seven column में हम इस तरह से सुई को निकाल लेंगे। सुई को निकालने के बाद में तीन कॉलम बंद करेंगे, एक दो तीन। चौथे कॉलम में हम इस तरह से निकालेंगे सुई को। बैक साइड में हमें इसे नॉट लगा लिया है, तो इसी से हम इस तरह से निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन दोनों साइड में एक जैसा आएगा। अगर आप चाहें तो इस डिज़ाइन को डबल धागा डालकर बना सकते हैं या एक ही होल में दो बार सुई को निकाल के बना सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके हम एक कॉलम आगे जाएंगे इस तरह से। अब यहाँ पर तीन कॉलम बंद करेंगे, एक दो तीन, यहाँ पर निकाल लेंगे। अब फिर से हम इसके एक साइड में आएंगे, इस साइड में ये वाला कॉलम छोड़ देंगे। एक दो तीन कॉलम बंद करके चौथे कॉलम में इस तरह से निकाल लेंगे। अब मैट को आप इस तरह से भी घुमाकर पकड़ सकते हैं। अब एक एक कॉलम हम इस साइड में निकालेंगे, ऊपर का कॉलम छोड़ देंगे, नीचे की साइड में निकाल लेंगे। एक दो तीन कॉलम बंद करेंगे, इस साइड में निकालेंगे, फिर से यहाँ पर एक कॉलम छोड़ देंगे, आगे से एक रो छोड़ेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, एक दो तीन कॉलम बंद करेंगे, फिर से यहाँ पर निकालेंगे इस तरह से। अब यहाँ से हम जिस तरह से ये फोर रो हमने बनाई है उसी तरह से इस साइड में चलेंगे। तो एक एक कॉलम हम आगे से लेंगे और एक कॉलम पीछे साइड से छोड़ते हुए आगे की साइड में इस तरह से एक कॉलम ले लेंगे। बहुत आसान सा डिज़ाइन है। एक दो तीन कॉलम बंद करके चौथे कॉलम में इस तरह से निकालेंगे और इस तरह से हम यहाँ पर बना लेंगे। देखिए इसी रो के सामने आएंगे और यहाँ पर तीन कॉलम बंद करते हुए इस तरह से निकाल लेंगे। अब इतने ही डिज़ाइन को इस रो को छोड़ देंगे, इस इतने डिज़ाइन को हमें फिर से रिपीट करना है। तो एक एक कॉलम हम इस साइड से छोड़ते जाएंगे और इस साइड में एक एक कॉलम बढ़ाते जाएंगे। यहाँ पर आएंगे और इस साइड से एक दो तीन कॉलम बंद करके इस साइड में निकालेंगे और इस तरह से हम रिपीट करेंगे इसे। एक कॉलम यहाँ से छोड़ देंगे, इस साइड में निकालेंगे, फिर से यहाँ पर ऊपर साइड से एक कॉलम छोड़ते हुए इस साइड में निकालेंगे और इसके आगे की साइड में निकाल लेंगे सुई को। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर रिपीट कर लिया है। इसी तरह से जितनी भी आप बनाना चाहते हैं डिज़ाइन को उतनी मैट में इस तरह से भर लीजिएगा।
मैं इस तरह से भर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इस डिज़ाइन को भरकर कंप्लीट कर लिया है इस तरह से जिग जैग में। अब यहाँ पर आएंगे फिर से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने जिग जैग में इस डिज़ाइन को फिल कर लिया है। अब यहाँ पर आएंगे इसी कॉलम में इस तरह से। अब यहाँ पर फिर से निकालेंगे, तीन कॉलम बंद करेंगे, एक दो तीन। तीन कॉलम बंद करने के बाद में इस साइड में निकालेंगे और यहाँ से एक कॉलम पीछे की साइड में इस तरह से निकालेंगे, इस तरह से। एक कॉलम इस साइड का बैक साइड में इस साइड में बढ़ा लेंगे और ऊपर की साइड से छोड़ देंगे। यहाँ पर हम थ्री टाइम इसी तरह से करेंगे, एक दो तीन, और ये चौथी बार हम इस तरह से यहाँ पर निकालने के बाद में अब आगे की ओर निकालेंगे। एक एक कॉलम हम आगे की ओर से लेंगे इस तरह से और इस कॉलम में निकालते हुए इस डिज़ाइन को फिल करेंगे। फिर से एक एक कॉलम हम बैक साइड में आएंगे, एक एक कॉलम हम बैक साइड आएंगे। फिर से यहाँ पर एक कॉलम आगे की साइड में निकालेंगे, पीछे की साइड से एक कॉलम छोड़ते जाएंगे, आगे की साइड से एक कॉलम उठाते जाएंगे। तो इस तरह से ये डिज़ाइन बनेगी और इसे हम इसी तरह से बनाकर पूरी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से बनाया है हमने, इसे हम पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन बनना शुरू हो चुका है। अब यहाँ पर हम फिर से किस तरह से शुरुआत करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठवें कॉलम में हम इस तरह से निकाल लेंगे। अब यहाँ पर तीन कॉलम बंद करेंगे, एक दो तीन, चौथे कॉलम में इस तरह से निकालेंगे। तीन कॉलम हमें बीच में बंद करने हैं। अब इसके आगे की साइड में जाएंगे इस तरह से, जिस तरह से हमने ये वाली रो बनाई थी उसी तरह से हमें यहाँ पर बनाना शुरू करना है। तो देखिए एक ऊपर गए और यहाँ से तीन कॉलम बंद करेंगे, एक दो तीन, और यहाँ पर निकालेंगे। अब एक एक कॉलम हम नीचे की साइड में आएंगे और इस तरह से इस रो को हमने बनाकर कंप्लीट किया है, उसी तरह से यहाँ पर भी बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसके बीच में फिल करना बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये जिगजैग डिज़ाइन को बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसके बीच में बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस तरह से हम सुई को निकालेंगे। आप इसके बीच में अगर भरें तो इसे आप मल्टी कलर से भी भर सकते हैं या एक कलर से भर सकते हैं। अगर आप इस डिज़ाइन को दो कलर से बनाना चाहते हैं तो इस तरह से भर सकते हैं, या आप मल्टी कलर से बनाना चाहें तो एक कलर यहाँ पर लगाएं, दूसरा यहाँ पर इस तरह से जिगजैग में लगा सकते हैं।
यहाँ पर निकालेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके ऊपर निकालेंगे। अब इसके इस कॉलम में निकालेंगे जहाँ पर मैंने पिंक कलर को इस साइड में, इस साइड में निकाला है। यहाँ पर निकालने के बाद में इस साइड में निकालते हुए यहाँ पर आएंगे और इस तरह से हम पूरी डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरह से पूरा डिज़ाइन हमारा इस तरह से फिल किया जाएगा। अब जिस तरह से मैंने ये ग्रीन कलर को फिल किया है, आप पूरी रो में भर सकते हैं अलग-अलग कलर इस तरह से, या आप ग्रीन कलर को यहाँ पर लगा चुके हैं तो अब यहाँ पर लगाएंगे और फिर इसके बाद में यहाँ पर लगाएंगे, और जो थर्ड कलर लगाएंगे वो आप इस तरह से लगाते हुए कंप्लीट कर सकते हैं इस डिज़ाइन को। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर निकालेंगे और इस तरह से डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन को मल्टी कलर से भी बना सकते हैं, एक कलर से भी बना सकते हैं। मैं फिल कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ग्रीन कलर को हमने भरकर कंप्लीट कर लिया है। इसी तरह से आप यहाँ पर थर्ड कलर, फोर्थ कलर भर सकते हैं। मल्टी कलर से आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये डिज़ाइन, ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।